Pratibha Singh ji हमारे साथ मौजूद हैं। मैम, कल आप लोगों की मुलाकात हुई ऑब्जर्वर्स के साथ, क्या कुछ आपने अपनी बातें रखी और जो अब himachal प्रदेश की राजनीति के हाल-, हालात बने हुए हैं, इस पर क्या कहना है?
जो ये हालात बने हैं, हिमाचल की जनता की भावनाओं को समझते हुए उनकी, उनके दिल में जो ठेस पहुंची है उस बात को हमने हाईकमान के सामने रखने का बार-बार प्रयास किया। मैंने, आपको याद होगा, डे वन से जब से ये परिस्थिति बनी है, मैंने बार-बार हाईकमान को इससे आगाह किया, उनको बताया है कि ये हालात बने हैं, आप इसका संज्ञान लें, इसके ऊपर सोच करें, इसके ऊपर कुछ कदम उठाएं। पर करते करते साल बीत गया, अभी भी, अभी भी कोई उन्होंने निर्णय नहीं लिया, कोई फैसला नहीं लिया। इसके लिए थोड़े हम आघात हैं और ये बात कल मैंने हाईकमान के सामने भी रखी है, जो हमारे यहाँ ऑब्जर्वर्स भेजे उनके सामने भी ये बात रखी है। अब देखते हैं वो क्या फैसला करते
जिन छह लोगों को भी एक्सपेल किया गया है, आपको लगता है लोकसभा चुनाव से पहले एक सही संदेश आए?
हैं। देखिए, ये तो हम इस बात से उनको बार-बार कह रहे थे, बोल रहे थे कि ये स्थिति जो पैदा हुई है इसका जल्दी कुछ ना कुछ निर्णय करना, आप बैठो, बातचीत करो इनसे, इनकी नाराज़गी दूर करने का प्रयास करो। जो ये इन्होंने एक कदम नहीं उठाया, ऐसे हालात तब पैदा हुए। अब देखेंगे, ऑब्जर्वर्स आए हैं, हमारे प्रभारी आए हैं, ये बैठ के मुख्यमंत्री से भी बात करेंगे और क्या फैसला लेते हैं उस पर हम सोच।
सूत्र बता रहे हैं कि उन्होंने प्रारंभिक रिपोर्ट जो दी है दिल्ली में, वो ये दी है कि सीएम साहब को हटा देना चाहिए क्योंकि विधायकों की और कुछ मंत्रियों की नाराजगी है। आपको लगता है कि ये जो माहौल बना हुआ है कि एक मैसेज ये जा रहा है कि सरकार रहे लेकिन सीएम ना रहे, दूसरे सीएम बने?
That is for the high command to decide what they do and what they, they want, them, what, uh, क्या चाहते हैं वो और क्या लोगों की भावना है, उस पर क्या फैसला करते हैं। We are waiting and watching what they say, then we'll think of it.